प्रिये मित्रों आज परमिश्वर आपको एक बिशेश आशिश देने वाले हैं हग ये दो उन्नीस के अनुसार परमिश्वर ने कहा है आज के दिन से मैं तुमको आशिश दूगा परमिश्वर अपना सामर्ती हाथ बढ़ाएं और आपको आशिश दे किस स्थिति में परमिश्वर ये बात कहते हैं हग ये दो उन्नीस की पहला भाग में ऐसा लिखा है क्या अब तक बीज खते में है अब तक दाखलता और अंजीर और अनार और जैटून के व्रिक्ष नहीं फ़लें लेकिन उसके बाद परमिश्वर कहते हैं परंतु आज के दिन से मैं तुमको आशिश देता रहूंगा परमिश्वर एही आशिश सरपत के बिद्वा को दिय थे वो और उनका पूत्र बिलकुल मरने पे ही थे उनके पास कोई भी भोजन नहीं थी एलिया भुश्वक्ता उनके साथ मुलाकात किया और खाने के लिए एक रोटी मांगा जब उस बिद्वा ने एलिया को रोटी से तृट्थ किया तब एलिया सारपत को इस तरह से आशिश दिये ना तो उस घर का मैदा समाफ्त होगा और ना उस कुपी का तेल घटेगा जब तक यहोवा भुमी पर मेहना बरसाएगा और उनके जीवन में बिलकुल ऐसा ही बात हो गया जी हाँ आज परमिशर उसी तरीका से आपको भी आशिश देंगे सायद आप कह रहे हैं मेरे जीवन में सब कुछ मानो रुक सी गई है मेरे घर में और कोई भोजन नहीं है मेरे हाथ में कोई पैसा नहीं है मेरा पुरा सहत मैं खो चुका हूँ मेरा सारा आशिस मैं खो चुका हूँ लेकिन आज के बाद से परमी शरफ को आशिस देते रहेंगे आए मित्रों हम इस पर विस्वास करें पिता अपने वचन के अनुसार अपने बच्चों को आशिस दें पिता अपने जीवन में और जो कुछ खोए हैं सारी बाते वापस आ जाए पिता उनका पैसा, उनका सिहत, उनका पारिवारिक आनद और हर एक प्रावधान एश्यो के नाम से बापस आ जाए पिता आज से उनको आशिस दें पिता अप उनको स्मारन करके उनको आशिस दें वो ऐसा ना कहे, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है अपने बच्चों की मदद करे ताकि वो कैसा कि मेरे जीवन में सब कुछ है पिता मैं उनके लिए प्रार्थना करता हूँ, जो मृत्तु सय्या में है पिता अपना सामर्ती हाथ बढ़ा कि उनको आप चंगा करें वो पुनुर्थित हो जाए उठे एशु के नाम से आप चंगे हो जाए धन्यवाद अपने बच्चों को आशिशित करने के लिए उनके जीवन में किसी भी बात का कमी घटी ना हो एशु के नाम से परमेश वरफ को आज से आशिश दे